Hello Friends, Amazing Kitchen by Deepa Niga में आपका स्वागत है आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी बेसन का चीला बनाने की रेसिपी बेसन का चीला कम तेल में बनने वाला एक healthy breakfast है आज हम बेसन के चीले को दो तरीके से बनाएंगे रेसिपी शुरू करने से पहले मेरी आप से रिक्वेस्ट है कि मुझे support करने के लिए मेरे वीडियो को like, channel को subscribe, bell icon को press और जादा से जादा शेयर कीजिएगा तो चलिए शुरू करते हैं बेसन के चीले को बनाना बेसन का चीला बनाने के लिए हमें चाहिए एक कटोरी बेसन और वन फोर्थ कटोरी सूजी चीले के लिए हमें एक दब महीन सूजी लेनी है अगर आपके पस मोटी सूजी हो तो आप उसे मिक्सी में पीस लीजिए सूजी डाले से चीला बहुत ही क्रिस्पी बनता है सबसे पहले हम बेशन को छानेंगे इसमें सूजी एड़ करेंगे थोड़ा थोड़ा गरम पानी डाल कर मिक्स करेंगे हमें यहाँ पर गरम पानी ही यूज करना है अच्छी तरह मिक्स करेंगे ताकि बैटर में कोई लम्स ना रहे पेस्ट तयार है, हम आधे घंटे ढखकर रख देंगे सब तक हम चीले का special मसाला तयार करते हैं इसके लिए 1 थर टीजपून काली मिर्श पाउडर 1 फोर टीजपून सफेद नमक 1 फोर टीजपून काला नमक 1 फोर टीजपून लाल मिर्श पाउडर 1 फोर टीजपून भुना जीरा पाउडर और 1 फोर टीजपून अमचुर पाउडर डाल कर मिक्स करेंगे मसाला तयार है मैंने चीले की फिलिंग के लिए प्याज, लाल, हरी, पीली, शिमला मिर्च, हरी मिर्च और पनीर को स्मॉल पीसेज में कट कर लिया है आधा गंटा हो चुका है हम चीले के बैटर को चेक करते हैं हम इसमें स्वादा नुसार नमक, हाफ टेज़्पून हल्दी पाउडर और टू पेंच हिंग डालेंगे मिक्स करेंगे बैटर थोड़ा थेक है इसमें थोड़ा पानी मिक्स करेंगे चीले का बैटर तयार है हम इसमें से आधा बैटर अलग बाउल में निकालेंगे क्योंकि हम चीले को दो तरीके से बनाएंगे पहले तरीके से बनाने गे लिए एक बाउल में हम कटी होई पीली, हरी, लाल, शिमला मिर्च, प्याज, थोड़ी हरी मिर्च डालेंगे और उसे मिक्स करेंगे वन फोर टी स्पून अजवाइन डालेंगे और इसे भी मिक्स करेंगे अब हम पैन को गरम करेंगे पैन के गरम होने पर थोड़े पानी का छीटा डालेंगे पैन को कपड़े से क्लीन करेंगे अब पैन चीले के लिए तयार है गैस की फ्लेम मीडियम कर देंगे और बैटर डालेंगे थोड़ा ओयल स्प्रेट करेंगे और चीले को पलट देंगे इसी तरह पलट पलट कर हम चीले को सेक लेंगे हमारा फर्स्ट टाइप चीला रेटी है अब हम सेकंड टाइप चीला तयार करेंगे गरम पैन में पानी की छीटे डालकर कपड़े से पोस देंगे ऐसा करने से चीला बहुत क्रिस्पी बनता है पैन में बैटर डालेंगे फ्लेम को low to medium रखेंगे ओयल स्प्रेट करेंगे एक मिनट पैन को लिट लगाकर ढग देंगे एक मिनट हो चुका है लिट को हटा देंगे चीले के उपर light radish कलर आ चुका है हम चीले पर प्याज, लाल, हरी, पीनी, शिमला, मिर्च कटे हुए पनेर के पीसेज डालेंगे अब मैं इसमें चीज को ग्रेट करके डाल रही हूँ अगर आपके पास चीज ना हो तो उसके बगएर भी ये चीला बहुत ही अच्छा बनता है चीले का मसाला डालेंगे हरा धनिया, हरी मिर्च डालेंगे चीले को फोल्ड करके सर्व करेंगे देखिए चीला कितना क्रिस्पी बना है आप इसे चटनी के साथ सर्व कीजिए हम चीले को कट करेंगे ये चीजी वैज पिलिंग इस्पेशल मसाले के साथ बिसन के चीले को बहुत ही टेस्टी बना देती है आप इस चीले को एक बार जरूर ट्राइ कीजिएगा आपको कौन सा चीला सबसे अच्छा लगा मुझे कमेंट करके बताईएगा रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज प्लीज मेरे वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा थैंक यू फार वाचिंग मै वीडियो